नमस्कार, ये AKASHVANI है। अभी आप सानू शर्मा से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का युवाओं से आह्वान, कहा राष्ट्र की समग्र प्रगति के लिए विकास और अनुशासन का मार्ग अपनाएँ। मंगम आपदा, सिक्किम में आपदा प्रभावित लोगों को बचाने की प्रक्रिया हुई तेज, वायुसेना ने संभाली कमान। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने एनिमेशन श्रृंखला केटीवी भारत है हम का किया शुभारंभ। पहले से तेज हुआ इजरायल हमास युद्ध, अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन इजरायल के लिए रवाना। हिंद महासागर परिधीय संगठन का अध्यक्ष बना भारत, हिंद महासागर समुदाय का निर्माण करने की है प्राथमिकता। अब समाचार विस्तार से। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आज कश्मीर घाटी में युवाओं का आह्वान किया कि वे राष्ट्र के समग्र प्रगति के लिए विकास और अनुशासन का मार्ग अपनाएँ। राष्ट्रपति कश्मीर विश्वविद्यालय के बीसवें दीक्षांत समारोह को संबोधित कर रही थी। उन्होंने कहा कि यह गर्व की बात है कि कश्मीर विश्वविद्यालय में दाखिला लेने वाले विद्यार्थियों में पचपन प्रतिशत महिलाएँ हैं। श्रीमती मुर्मू ने कहा कि हिमालय की पारिस्थितिकी में बसे जम्मू कश्मीर जैसे क्षेत्र में विकास परक शिक्षा महत्वपूर्ण है। राष्ट्रपति ने कहा कि शांतिपूर्ण माहौल में शिक्षा के जरिए राष्ट्र के विकास के लाभ पहुंचाए जा सकते हैं। इस अवसर पर स्नातकों को उनकी उपलब्धियों पर बधाई देते हुए राष्ट्रपति ने कहा कि युवाओं को शिक्षा के साथ साथ देश के कल्याण के लिए समाज सेवा में भी योगदान करना चाहिए। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने अपने भाषण में जम्मू कश्मीर की पहली यात्रा पर आई राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का स्वागत किया। उन्होंने कहा कि केंद्रीय शासित प्रदेश के लिए यह गर्व का विषय है कि महिला ने आज अधिक स्वर्ण पदक प्राप्त किए हैं। इससे पहले राष्ट्रपति ने श्रीनगर में सेना की पंद्रहवीं कोर के मुख्यालय का दौरा किया और युद्ध स्मारक पर पुष्पांजलि अर्पित की। उत्तरी कश्मीर के मंगम जिले में आपदा प्रभावित लोगों क्षेत्र में लोगों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाने की प्रक्रिया तेज हो गई है। कल मंगलवार को वायुसेना द्वारा तैनात दो एमआई हेलीकॉप्टर, दो चिनूक हेलीकॉप्टर और एक चीता हेलीकॉप्टर की कुल उनतालीस उड़ानों की मदद के साथ एक घायल व्यक्ति समेत आपदा में फंसे हुए कुल एक सौ सतहत्तर लोगों को सुरक्षित निकाला गया। इसके अलावा सेना ने लाचेन, लाचुंग और चुंगथांग में लोगों के लिए लगभग पैंतीस टन राहत सामग्री भी भेजी है। हवाई निकासी के साथ साथ चुंगथांग और आसपास के इलाकों में फंसे बारह सौ से अधिक लोगों को सेना, भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल और स्वयंसेवकों द्वारा बनाए गए पैदल पुल के माध्यम से निकाला गया। विभिन्न विभाग और सिक्किम के ट्रैवलर्स एजेंट एसोसिएशन के अधिकारी निकासी प्रक्रिया को सुविधाजनक बना रहे हैं। सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने आज नई दिल्ली में एनिमेशन श्रृंखला के टीवी भारत है हम का शुभारंभ किया। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वतंत्रता संग्राम में योगदान करने वाले सेनानियों को श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए आजादी का अमृत महोत्सव की परिकल्पना की थी। यह स्वतंत्रता संग्राम देश के भूले बिसरे योद्धाओं को याद करने का महत्वपूर्ण प्रयास था। श्री ठाकुर ने कहा कि एनिमेशन पात्र क्रिश, त्रिश और बाटली बॉय एक अनूठे तरीके से स्वतंत्रता सेनानियों की गाथा प्रस्तुत करेंगे। भारत है हम एनिमेशन श्रृंखला इस महीने की पंद्रह तारीख से दूरदर्शन, अमेज़न प्राइम वीडियो और नेटफ्लिक्स पर शुरू किया जाएगा। श्री ठाकुर ने कहा कि बारह भारतीय भाषाओं और सात अंतर्राष्ट्रीय भाषाओं में यह अनूठा प्रयास किया गया है ताकि न केवल देश बल्कि पूरे विश्व हमारे वीर नायकों से अवगत हो सके। उन्होंने कहा कि आजादी के बाद विद्यार्थियों को केवल कुछ गिने चुने लोगों के बारे में बताया गया, लेकिन बिरसा मुंडा, रानी अब्बाका जैसे अनेक लोग लोग हैं जिन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में महत्वपूर्ण भूमिका रही। सूचना और प्रसारण मंत्री ने कहा है कि भारत के इतिहास और कम चर्चित नायकों के बारे में जानकारी देने के लिए आजादी का अमृत महोत्सव के दौरान लाखों कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं। इजरायल और हमास के बीच युद्ध और तेज हो गया है। इजरायल ने दावा किया है कि उसने गाजा पट्टी के क्षेत्रों को हमास के नियंत्रण से वापस ले लिया है। उसने यह भी बताया कि इजरायली लड़ाकू विमान ने गाजा में हमास के दो हज़ार दो सौ चौरानवे से अधिक ठिकानों को निशाना बनाया। मीडिया की खबरों के अनुसार अब तक इस लड़ाई में दोनों पक्षों के 2200 से अधिक लोग मारे गए हैं। इस बीच अमेरिका ने इजरायल को युद्ध में मदद के लिए सहायता भेजी है। राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा है कि इजरायल पर हमास के हमले के बाद की स्थिति पर पूरी नजर रखी जा रही है। उन्होंने इजरायल को अमेरिका के पूरे सहयोग समर्थन का आश्वासन दिया है। अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन आज इजरायल जा रहे हैं। वे वरिष्ठ इजरायली नेताओं से बातचीत करेंगे और इसके बाद जॉर्डन के लिए रवाना होंगे। इस बीच यूरोपीय संघ ने के विदेश मंत्रियों ने ओमान में खाड़ी नेताओं के साथ आपात बैठक के बाद फिलिस्तीनी प्राधिकरण को भुगतान निलंबित करने के अपने पुराने फैसले को पलट दिया है। संघ ने कहा है कि वह इजरायल पर हमास के हमले को देखते हुए इस सहायता की तत्काल समीक्षा करेगा ताकि धनराशि का दुरुपयोग न हो। यूरोपीय संघ के मुख्य राजनयिक बोरेल ने कहा कि यूरोपीय संघ के अधिकांश देश इजरायल को समर्थन जारी रखने के पक्ष में हैं। उन्होंने यह भी कहा कि हमास के हमले के जवाब में इजरायल की कुछ कार्रवाइयों से अंतर्राष्ट्रीय कानून का उल्लंघन हुआ है। संयुक्त राष्ट्र पहले ही कह चुका है कि बड़ी संख्या में आबादी को पानी, बिजली और भोजन की सुविधा से वंचित कर देना अंतर्राष्ट्रीय कानून के खिलाफ है। हालांकि यूरोपीय संघ के कुछ देशों ने अपना राष्ट्रीय अंशदान रोक देने का फैसला किया है। डेनमार्क और स्वीडन ने कहा है कि फिलिस्तीनी विकास सहायता रोक रोक रहे हैं, लेकिन मानवीय सहायता जारी रहेगी। हिंद महासागर के देशों को स्थिर और समृद्ध बनाने के अभियान में भारत ने हिंद महासागर परिधीय संगठन आई ओ आर ए के उपाध्यक्ष का पद संभाल लिया है। कोलंबो में इस संगठन की तेईसवीं मंत्रिस्तरीय परिषद को संबोधित करते हुए विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने हिंद महासागर समुदाय का निर्माण करने की भारत की प्राथमिकता पर बल दिया। उन्होंने कहा कि भारत इस क्षेत्र में घनिष्ठ सहयोग बढ़ाना चाहता है और इस दिशा में हमेशा पहल करने को तैयार है। विदेश मंत्री ने सुरक्षित और खुशहाल हिंद महासागर के महत्व पर प्रकाश डाला। उन्होंने इस बारे में भारत की सागर और पड़ोसी प्रथम नीति का हवाला दिया। उन्होंने कहा कि हिंद महासागर क्षेत्र की वैश्विक समुद्री व्यापार और सुरक्षा में भारत की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। आठवां ब्रिक्स अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा सम्मेलन आज से नई दिल्ली में शुरू हो रहा है। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष रवनीत कौर ने कहा कि सम्मेलन में मुख्य रूप से प्रतिस्पर्धा से संबंधित कानून और नीतियों, उनके विभिन्न पहलुओं, संभावनाओं और चेतावनियों पर चर्चा की जाएगी। उन्होंने कहा कि भारत में यह सम्मेलन एक दशक बाद आयोजित किया जा रहा है। इसमें ब्रिक्स और गैर ब्रिक्स देशों के छह सौ से ज्यादा प्रतिनिधियों के भाग लेने की संभावना है। ब्रिक्स के सदस्य देशों के प्रतिस्पर्धा आयोग के अधिकारी शुक्रवार को सम्मेलन के समापन पर एक संयुक्त बयान जारी करेंगे। सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे ने आज नई दिल्ली में हाल ही में हुए एशियाई खेलों में भाग लेने वाले सेना के जवानों को सम्मानित किया। चीन में हुए एशियाई खेलों में भारतीय सेना के तीन महिला खिलाड़ियों समेत साठ सदस्यीय एथलीटों ने चौदह अलग अलग स्पर्धाओं में भाग लिया।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि भारत में रक्षा विनिर्माण के क्षेत्र में सह विकास और सह उत्पादन की बड़ी संभावनाएं हैं। इटली की अपनी यात्रा के दूसरे दिन आज रोम में श्री सिंह ने इटली की रक्षा से संबंधित कंपनियों के मुख्य कार्यकारी अधिकारियों और रक्षा जगत के उद्योगपतियों से मुलाकात की। उन्होंने इटली के उद्योगपतियों से कहा कि वे भारत रक्षा विनिर्माताओं के साथ आपूर्ति चेन को बनाए रखने को बढ़ावा दें। बैठक में इटली की चौबीस रक्षा विनिर्माण कंपनियों के मुख्य कार्यकारी अधिकारी, अध्यक्षों और उपाध्यक्षों तथा वरिष्ठ अधिकारियों ने भाग लिया। बैठक के बाद श्री सिंह ने दूसरे विश्व युद्ध में शामिल नायक यशवंत खड़के और अन्य भारतीय सेनाओं के लिए हाल ही में निर्मित स्मारक पर श्रद्धांजलि अर्पित की। अफगानिस्तान के हेरात सूबे में आज छह दशमलव तीन तीव्रता के भूकंप से एक सौ से अधिक लोग घायल हो गए। अमरीकी भूगर्भ सर्वेक्षण के अनुसार भूकंप का केंद्र हेरात सूबे की राजधानी से अट्ठाईस किलोमीटर दूर पर था। इसी के साथ ही यह समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।